जमीन का जो फर्जी registry का खेल है वो खेल अभी भी खत्म नहीं हुआ है, अभी भी खेल ये हो ही रहा है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होने के बावजूद जो है ये खेल जारी है। अब होता है कि इसका मुख्य कारण क्या होता है कि सबसे पहले जमीन जो है वो एक पैतृक जमीन है और पैतृक जमीन होने के चलते जो है इसको कोई भी भाई आकर बेच देता है और लोगों से जो है पैसा ठग कर जो है इस पर विवाद, खुद विवाद खड़ा कर देता है, खुद मामला को कोर्ट में लेकर चला जाता है। उनको पता होता है कि ये हो सकता है कि कोर्ट केस जो है वो पांच से दस साल चले, उसके बाद जो होना होगा वो होगा, लेकिन इस तरह से वो जो है पैसे की ठगी करते हैं। बहुत लोगों के द्वारा जो है इस प्रकार का शिकायत दर्ज कराया गया और उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराया गया और बहुत ऐसे मुकदमे जो हैं वो कोर्ट में भी लंबित हैं। तो इस तरह का जो समस्या है उसका मुख्य कारण ये कैसे करते हैं लोग, कारण ये कैसे करते हैं लोग, तो देखें होता क्या होता है कि ये जमीन अगर मान लेते हैं कि ये संजीत के नाम दर्ज है, है ना, संजीत के नाम है। अब ये संजीत के जो बेटे हैं या ये तीन बेटे हैं, इसका मान लेते हैं नाम है मोहन, राजू और मुकेश। अब ये क्या किया कि मोहन क्या किया, इस पर पैसा उठा लिया। अब पैसा उठा लिया और इसको मोहन क्या किया, जाकर बेच दिया। अब राजू जो है क्या करेगा, राजू के द्वारा केस करवा दिया जाएगा, है ना, राजू के द्वारा केस करवा दिया जाएगा। तो राजू के द्वारा जब केस करवा दिया गया तो फिर विवाद उत्पन्न हो गया। अब मोहन को रोक लगा दिया जाएगा, जमीन कब्जा करने नहीं दिया जाएगा। तो मोहन का तो यानी जो एक खरीदने वाला है यहाँ पर, ये मोहन तो बेच दिया था, लेकिन जो खरीदने वाला है वो तो अब एक तरह से यहाँ पर फंस चुका है बुरी तरीके से, सब मिली भगत एक दूसरे की हो रही है। तो ऐसे भी मामले हो रहे हैं और इस तरह का जो मामला है उसके लिए आपको सबसे बड़ी बात है कि ऐसा नहीं है कि आपका पैसा रिकवर नहीं होगा, पैसा तो उस व्यक्ति को देना ही होगा। और ऐसा कानून भी है, आप किसी के साथ गलत कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं, आप तो या तो बेच दिए तो आपको जमीन देनी होगी, जमीन नहीं देंगे तो जितना जमीन आप देंगे, मान लेते एक हिस्सेदार है मोहन, अपना जितना शेयर देगा और उतना का ही पैसा लेगा और बाकी पैसा तो उसको रिटर्न करना पड़ेगा। सवाल है कि सर जी हमारे जो है हमने जमीन खरीदी है और पार्टी ने जो है फर्जी मुकदमा दर्ज करवाया है और जमीन पे कब्जा कर लिया है तो क्या करें? तो देखें, अगर पार्टी का मुकदमा फर्जी है तो आप अपना भी मुकदमा कर सकते हैं। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के तहत यह प्रावधान है कि आप अपना पैसा जो है वसूल सकते हैं, पैसा जो है आप निकाल सकते हैं, इसलिए कि आपको भी अधिकार है, इसलिए कि आपको भी अधिकार है। कोई धोखा देगा तो आप उसको तो पैसा वापस देना ही होगा।
अगला सवाल है, सर मेरा पुश्तैनी जमीन है और जो है यहाँ पर तीन भाई हूँ, तीनों का जो है यहाँ पर बराबर हो चुका है, जिसमें एक का जो है घर बन यहाँ पर चुका है और यहाँ पर जो है यहाँ पर यह नापी कराने पर जो है दस इंच जो है में आएगा, है ना, क्या ये टूट सकता है? तो देखें, अगर देखें पुश्तैनी जमीन है, तीन आप भाई हैं और तीनों का अगर बराबर हो चुका है तो पुश्तैनी जमीन में देखें ये जो जिस पोजीशन पर है एक तरह से बहुत लंबे समय से है, और सबसे ज्यादा जो लेट होता है ना, किसी प्रकार का जो कोर्ट केस का विवाद जो है और इसका लेट होने का जो कारण होता है वो पुश्तैनी जमीन का होता है। और इसको हम डिटेल से बताएंगे कि आखिर आपको जो है ना इसमें करेंगे तो क्या समस्या उत्पन्न होगा। ठीक है, अब थोड़ी थोड़ी बातों को करेगा, लेकिन अगर विवाद खड़ा करेंगे तो पुश्तैनी जमीन में जो है एक तरह से वो तभी टूट सकता है कोई हिस्सेदार अगर आपको वो संपत्ति बेच दिया है, नहीं तो वहां पर भी पोजीशन का एक अलग मायना जरूर है। अगला सवाल है कि अगर रजिस्ट्री पैतृक संपत्ति की बाप ने जो है यहाँ पर कर दिया है, उस टाइम जो है यहाँ पर बच्चे नहीं जो है पैदा हुए थे, है ना, बाद में जो है पैदा हो हुए तो क्या बच्चे जो है केस कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते, ठीक है, नहीं कर सकते। पैतृक संपत्ति पिता ने बेच दी है, अब उनका एक जरूरत होगा, जरूरत के आधार पे पैतृक कार्य के लिए, अपने जो है परिवार के जीवन यापन के लिए, बच्चों की परवरिश के लिए, बच्चों की पढ़ाई के लिए, बेटी की शादी के लिए पिता के द्वारा अगर पैतृक संपत्ति बेचा जाता है तो कोई उनको रोक नहीं लगा सकता है। अगला सवाल है, डियर सर मैंने जमीन पर जो है यहाँ पर सर मैंने जमीन पर जो है यहाँ पर दूसरे दादा के बेटी से जो है यहाँ पर खरीदा है, लेकिन हमने दाखिल खारिज में नया जो है खाता खेसरा नंबर दे दिया है जो उनके जमाबंदी में नहीं शो कर रहा है। तो देखें ये खाता जो ठीक है अकाउंट जो है और वो प्लॉट है वो अगर नया दे दिया तो ये गलत है, इसलिए कि अभी आप आपका जो मैप है ना उस मैप में जो नंबर है वो मौजूद होना चाहिए। आप जमीन का पोजीशन कैसे प्राप्त करेंगे और वो नंबर यानी जो है वो नंबर मैप में जो नंबर मौजूद होता है, प्लॉट का जो नंबर होता है, वो अगर आपके जमाबंदी में नहीं रहेगा तो जो एक तरह से अमीन है वो आपकी जमीन को कैसे मेजर करेगा, कैसे मापेगा कि आप किस जगह पर हैं। अगला सवाल है कि मेरे पिताजी जमीन जो है बंदोबस्त के लिए जो है यहाँ पर आवेदन किए थे, लेकिन सभी प्रक्रियाओं होने के बाद अनुमंडलीय पदाधिकारी का जो है यहाँ पर खजाना रसीद जो है काट दिया जाए। इसी क्रम में दूसरे अनुमंडल पदाधिकारियों द्वारा जो है यहाँ पर खजाना रेट ज्यादा किया जाए। इसी क्रम में आज तक किसी तरह जो है यहाँ पर सूचना एवं खजाना जो है नहीं कटा एवं फाइल जो है पेंडिंग रख दिया गया, तो उपाय बताएं।
देखें, अगर मान लेते हैं ठीक है, अगर अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा आदेश हुआ है, है ना, तो इसी तरह का जो है जो भी है नहीं कटा है तो पेंडिंग रख दिया तो उपाय बता देखें, तब आप उप जिला कार्यालय में जा सकते हैं। अब अगर मान लेते हैं कि सभी प्रक्रिया होने के बाद जो है आदेश भी हुआ, सारा कुछ हो गया और उसके बाद प्रक्रिया नहीं कर रहा, तो एक बार आप जाके जो है जिला के जो कलेक्टर है, है ना, वहां पर जरूर आप मिलें। जिला अधिकारी जो है, है ना, उनसे आपको एक बार मिलना चाहिए और अपना जो समस्या वो जरूर रखेंगे। अगर किसी प्रकार का कोई भी अगर जरूर रखेंगे, अगर किसी प्रकार का कोई भी अगर आ, रुकावट होगा तो उनके आदेश के बाद जो है उनका एक जो आवेदन होगा उस पर जो आदेश देंगे उसके अनुसार जो है आपका कार्य हो जाएगा। अगला सवाल है कि सर मैं चंदन पासवान, मेरा रैयती जमीन है, उसके बगल में बिहार सरकार की जमीन है जिसे किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा कब्जा किया गया, वो रास्ता नहीं दे रहा है। जब हमने रास्ता मांगा तो रात में जो है दीवार जोड़ दिया। तब हमने अनुमंडल लोक शिकायत, जिला लोक शिकायत, जिला पदाधिकारी बक्सर अपील किया, सीओ आके रास्ता दिलवाए। अब आ, क्या हुआ है दोबारा कि रास्ता बंद कर दिया है। सीओ, थाना प्रभारी, एसडीओ सभी को आवेदन दिए, कोई कार्रवाई नहीं हुआ। आप बताइए हम क्या करें, है ना। आप जो है ना, आप सबसे पहले ये सारा प्रक्रिया, अब आप जो है एडीएम कोर्ट में, है ना, या एसडीएम कोर्ट में वकील के माध्यम से जो है, वकील के द्वारा जो है आप कि अगर रास्ता का समस्या है तो रास्ता का विवाद का जो हल होगा वो जरूर निकलेगा। आपको एक प्रक्रिया के तहत अब करना है, अब आवेदन नहीं देना है। कोई कार्रवाई जब आवेदन से हो ही नहीं रहा है तो आवेदन देने का, का क्या फायदा। तो आप एक वकील के माध्यम से जो है उस व्यक्ति के ऊपर जो ऐसा किया है, जो आपका रास्ता रोका, उसके ऊपर एक केस फाइल कर दें। अगला सवाल है, सर हमारे दादाजी के जमीन पर किसी और का नाम निकल रहा है, लगभग जमीन का कुछ कागज नहीं है। हम उस जमीन पर लगभग 80-90 साल से खेती कर रहे हैं, लेकिन अब जिनके नाम पर खेत निकल रहा है वो हमें परेशान कर रहा है। सर कृपया करके उपाय बताएं। ठीक है, देखें अगर जो आपके दादाजी हैं और नाम निकल रहा है और जमीन का कोई भी कागज नहीं है और 80 जो है और 90 साल से है ना खेती हो रहा है, खेत निकल रहा है, तो हमें परेशान कर रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए? देखें इतना लंबा तो आपको क्या करना चाहिए? देखें इतना लंबा समय होने के बावजूद आपको सबसे पहले एक, एक है कि जानकारी आपको जुटा लेना चाहिए कि आखिर जो पोजीशन है वो उस जगह पर किसका है और ये पोजीशन जो है किसके नाम दर्ज है, क्या है, जो भी है प्रक्रिया वो सारा डिटेल की जानकारी होनी चाहिए कि आखिर वर्तमान सिचुएशन क्या है।
उसके बाद जो है अगर कोई परेशान कर रहा है उसके खिलाफ आपको एफआईआर दर्ज कराना चाहिए। और रही बात जो आपके पास कागजात नहीं है तो आप इतने लंबे समय से हैं तो आप जो है प्रतिकूल कब्जा का भी दावा कर सकते हैं। प्रतिकूल कब्जा का दावा जो है आप सिविल कोर्ट में जो है किसी वकील के माध्यम से कर सकते हैं। सिविल कोर्ट में आप केस फाइल करेंगे और किसी वकील के माध्यम से आप ये दावा पेश करेंगे प्रतिकूल कब्जा का, ठीक है। तो ये एक विकल्प बनता बनता है जो कि आपको करना चाहिए। सवाल है कि मेरे दादाजी मेरे पिताजी के नाम वसीयत किए थे और मेरा दादाजी जो है नहीं है, मेरे पिताजी का भी निर्धन हो गया और मेरे जो है पिताजी और सगा चाचा दादाजी निसंतान थे, तो जमीन की वसीयत किस आधार पर होगा? तो देखें, अगर जो मेरे आपके दादाजी हैं पिताजी के नाम पे अगर वसीयत किए थे, वसीयत जो किए हैं अगर वो पैतृक जमीन की है तो वो वसीयत का मान्यता जो होता है वो कोर्ट में नहीं होता है। पहली बात ये तो समझ लेना चाहिए कि अगर आप उसके आधार पे कुछ करना चाह रहे हैं तो मामला भविष्य में समस्या उत्पन्न हो सकता है कि ये वसीयत मान्य नहीं है। अब है कि आप जो मेरे पिता का भी निर्धन हो गया और मेरे दादा, मेरे पिता, सगा चाचा भतीजे थे, तो मेरे दादाजी निसंतान थे, तो जमीन की जो है वसीयत किस आधार पे होगी? तो देखें, यहाँ पर अगर कोई निसंतान है तो उसका उत्तराधिकारी जो होगा कि सबसे पहले तो अगर उनकी पत्नी है तो पत्नी को संपत्ति प्राप्त हो सकता है। दूसरा कि अगर पत्नी भी अब दुनिया में नहीं है तब जो है उनके जो भाई हैं या पिता हैं, है ना, वो उस संपत्ति के उत्तराधिकारी होंगे। तो पिता भी जीवित नहीं, जब वो व्यक्ति ही मर गया तो पिता कहाँ से जीवित रहेगा? तो जो उनका भाई है, भाई के जो बच्चे हैं वो उस संपत्ति के उत्तराधिकारी, भाई के जो बच्चे हैं वो उस संपत्ति के उत्तराधिकारी होंगे। अगर पत्नी को, पत्नी के द्वारा किसी को संपत्ति अगर नहीं बेचा गया तो, अगर बच गया प्रॉपर्टी तो अधिकार प्राप्त होगा। वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देखना सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको।